आपके विद्वान सात्य हों hydraulics and hydraulic machine का एक और important question हम दोग discuss करने वाले हैं इससे पहले मैंने जितने भी वीडियो लेक्षिर डिसकस किये हैं वो सभी hydraulics and hydraulic बहुत important और दो-तीन और वीडियो लेक्षिर रह गये हैं जो कि काफी important रही इसके अलमा आपके अगर ये top 20 question की जो series है अगर आप कर लेते हैं आपके exam में 80% से ज़्यादा question सभी यही पूछे जाते हैं बार बार repeated question होते हैं तो बिलकुल भी आपको परिशान होने की ज़र्वर नहीं पढ़ेगी और आप बहुत अच्छे marks gain कर बाएंगे आपके exam point आप देव से पूरे hydraulics में जितने important question है मैं उतको करवा रहा हूँ एक दो video lecture और आने वाले हैं फिर आपका ये series complete हो जाएगा इसके बाद मैं structural mechanics की video lecture start करूँ अगर आपको हमारा ये video lecture पसंद आता है तो आप हमें comment करके बताइएगा कि structural mechanics की video lecture top 20 most expected question की series आपको चाहिए या नहीं clear है अगर आपको पसंद आएगा अगर आप चाहिए तो मैं जरूर इस पर work करूँ ठीक है तो चलिए आज का ये session start करते हैं ज्यादा time नहीं लेते हुए और हाँ अगर आपको हमारा channel और हमारा पढ़ाया हुआ समझ में आता है तो आप हमारे channel को support करने के लिए subscribe कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ share करते हैं आपका सिर्फ इतना सका है चलिए आज हम पढ़ेंगे पिटाट ट्यूब के बारे में इससे पहले के जो विडियो लग्या है उसमें हमने venture meter और orifice के बारे में पढ़ लिया था जो कि दोनों ही discharge को measure करने के डिवाज से आपके exam में simply प portion तो आपको बिल्कुल simple से लिग देना था को आपकी यह discharge measuring devices होते हैं उनका diagram बना देना था उनकी working को बारे में पूछ लेता है या फिर current meter के बारे में पूछ लेता है तो यह जो पिटाट ट्यूब है और current meter है current meter यह electricity वाला current नहीं है ठीक है electricity वाला current ना अपने वाला current meter दोतल भी नहीं है कि civil engineering में current meter का इस्तमाल और पिटाट ट्यूब का इस्तमाल एक minute इसका जूज होता है velocity measure करने तो current meter और पिटाट ट्यूब क्या है velocity द्रव की गतिज उर्जा मज़र करने का एक device क्लियर है या फिर गतिज सिर्फ मज़र करने का device या simply कहलो कि अगर आपको द्रव की द्रव का वेग पता करना हो तो आपके पास दो आप्शन है चाहिए पिटाट ट्यूब या को current meter ठीक है पिटाट ट्यूब जब आपको गतिज सिर्फ मापने के लिए प्रयोग किया जाता है इस जो हाइट आप देख रहे हो गतिज सिर्फ मापने में प्रयोग किया जाता है कि मालेजी ये लेबल है द्राव तल, ये क्या है? द्राव तल है, तो द्राव तल के लीचे पानी बहर आ है तो किसी बिंद ए पर अगर आपको वेध मिजर करना हो, मैं हाइलाइटर भी आपको कर लेता हूं जिससे आपको और अच्छे से समय ठीक है? यह यहां पर क्या है द्रव तल है तो द्रव के नीचे किसी भी बिंदु यह पर अगर आगर आपको पता करना हूं यहां के पानी का वेव कितना है तो इस बिंदु पर एक L आतार की कांच की पतली नली होती है तो यह पॉइंट के आप इस नली को इस तरीके से इंस्टॉल कर देंगे जो भी पानी बह रहा होगा इस नली के अंदर प्रवेश कर जाएगा और जितना ज्यादा वेव होगा तो अपने वेव से कि अब पानी का मुक्त तल तो यह है तो पानी आटोमेटिकली इतनी उचाई तक तो आएगा जितनी उचाई तक भरेगा ही आटोमेटिकली आपको पता ही कोई गी पाइक अगर पानी आप दुबाते हो तो जो अपना तल होता है उतने तल तक तो पानी भरी जाता है प्लस कुछ वेलोसिटी होने की वज़ा से पानी जो है इस ट्यूब के ऊपर कुछ chau ज़एगा यह डिपेंड करेगा कितनी वेग से पानी बह रहा है ज्यादा वेग से बह रह गरा होगा तो ज्यदा उचाई तक पानी जो है इस ट्यूब में चढ़ जाएगा है यह जो पिता ट्यूब होता है इसमें रेडिंस लगे होती है यानि कि इसमें स्केल बना होता तो आप उस scale के according आप पढ़ सकते हों कि कितनी उचाई तक पानी चड़ गया है, जितनी भी उचाई तक पानी जो है कि इस अपने द्रव तल से उपर चड़ जाता है, वो height h आप note कर लें, ठीक है, और इसका एक simple सा formula है, द्रव प्रवाह की गती v बराबर अंडर रोट में 2g into h, यह जो है कि formula होता है, जिसमें द्रव प्रवाह की गती हम पता करते हैं, तो द्रव प्रवाह की गती small v बराबर अंडर रोट में 2, तो constant है, और g क्या है gravitational acceleration जिसकी value क्या होती 9.81 into h, जितनी भी उचाई तक यह पानी फ्लो हुआ है, उसकी जो h यहाँ पी, आप रखके calculate कर तो आपको उस open channel का आपको पता चल जाएगा vague कितना है, किसी भी नाली में, किसी भी नहर में, किसी नदी में, इतना vague से पानी बह रहा है, इसको पता करने कर यह simple से चलिए, ठीक है, तो pitot tube क्या है, एक काच की नली है, जिसका उप्रयोग गती जिसेड़ से या फिल ध्रव प्रवाह की गती मापने में किया जाता है, ठीक है, यह काच की 90 degree पर मुड़ी L आतार में, ठीक है, L आतार में या फिल 90 degree पर मुड़ी दोनों सिरो पर मुड़ी साधारन नली है, ठीक है, तो एक साधारन नली है, और यह दोनों सिरे पर खुली हुई है, यहाँ पर खुला ह यह खुली हुई लिखा हुआ है तो दोनों सिरों पर खुली स्ताधारण नली है एल आका द्रव का वेग मापने के लिए इसे द्रव के इस प्रकार रखते हैं कि नली की छोटी भुजा द्रव के प्रवाह की दिसा में यह नली की देखी यह बड़ी भुजा है और यह छोटी भुजा है तो नली की जो छोटी भुजा है वो द्रव के प्रवाह की दिसा में इस तरीके से खुली होनी चाहिए ठीक है और प्रवाह के समांतर हमें रखना है यानि कि प्रवाह इस डिरेक्षन में हो रहा है तो हमें काच की नली भी इसी के समांतर में ही रखना है ऐसा नहीं कि प्रवाह इस डिरेक्षन में प्रवाह जो है प्रवाह इस डिरेक्शन में हो रहा है तो हम काच की नली जो है इस डिरेक्शन में राखेंगे तो काच की नली इस रखना है ठीक है आगे कह रहा है तो इससे होगा क्या कि यह जो पानी है नली में कुछ उचाई तक चढ़ जाएगा वह उसकी गतिज सिर्ष बता देगा यानि कि अस्थैतिक यह गतिज सिर्ष बता देगा कि कितनी जागा गतिज उर्जा है इस पानी इसे जितनी उचाई तक पानी चढ़ जाएगा इसको हम क्या बोलेंगे इसको बोलेंगे गतिज सिर्ष यह एच को हम जो है यहाँ पर इस फार्मूले में पूट करके हमें गतिज सिर्ष पता चल गया है इस फार्मले में पूट करके हम वेग पता कर लिते हैं कावाह का वेग ठिकhone है यह को होग्हा पूरा-कुरा पुटा-ट्यूब और साथ साथ एक चीज और आपको पिता ट्यूब में हमें बताना है कि यह जो वेग आपको पता चलता है भी बराबर भी बराबर अंडर रूट में 2G into H यह तो हमने वेग जो नाली का हमने पता किया नाली या नहीं कुछ भी होता है open channel कह सकते हैं इसका जो हमने वेग पता किया है यह तो formula लगा के हमने पता किया है लेकिन हो सकता है कि actual में इससे कम या ज़्यादा वेग हो possibility है और हमेशा ही यह जो formula है वह वास्तलिक वेग से कुछ ज़्यादा ही वेग बताता है क्योंकि actual में तो क्या है पानी बह रहा है तो नाली ही है किसी में नाली बह रहा है तो उसमें घास वगरा जमी होती है इसके किनारे पर कंकड, पत्थर, पत्ती वगरा उसमें रहता है जो कि वेग को रोक देता है आपने देखा होगा कि समर्सिबल चलता है आपके खेतों तक पानी जाती है नाली के माधन से तो जहां पर समर्सिबल चलता है तो डारेटली जब पानी गिरता है नाली में तब उसका वेग जादा रहता है और खेतों तक पहुशते पहुशते उसका वेग कम हो जाता है खरसाड की वज़ा से और घास वगारा जमी होने की वज़ा से वेग कम हो जाता है actual में वेग तो कम हो जाता है और ठरटकल आप जो है कि pitot tube से मज़र करोगे तो कुछ वेग ज़्यादा आता है तो अगर आपको actual वेग पता करना हो तो आपको एक वेग गुडांग से गुडा करना पड़ता है coefficient of velocity c भी से multiply कर देना पड़ता है तो जब आप coefficient वेग गुडांग से multiply कर देते हो तो आपको वास्तिक वेग पता चल जाता है और इस coefficient of velocity को c सर्फिक्स में भी से denote किया जाता है c भी से denote किया जाता है ठीक है और यह coefficient of velocity का जो मान होता है वो एक या एक से कम होता है ठीक है अगर एक रहेगा मान तब तो वो जो theoretical वेग निकल के आया है वो actual वेग के ही बराबर रहेगा लेकिन एक से कम रहेगा तो इसका जो actual velocity है वो थोड़ा कम हो जाएगा मान लेजिए एक्चुल वेग इस फार्मूले से जो निकल के आता है वह निकल के आता है दस दस मीटर पर सेकेंड का वेग निकल के आता है लेकिन जो अब यह तो theoretical वेग है ठीक है theoretical वेग है दस मीटर पर सेकेंड का लेकिन आप actual वेग पता करना चाहते है तो actual वेग के लिए coefficient of velocity से multiply करना पड़ेगा actual वेग को नहीं कि under root 2gh में coefficient of velocity से multiply करना पड़ेगा और मान लीजे कि एक से कम है coefficient of velocity की value कितना है 0.9 है तो आप यहाँ पर 0.9 multiply by under root 2gh का मान कितना आए था 10 तो 10 जब आप यहाँ put कर दोगी तो कितना है तो 9 meter पर सेकेंड क्या है actual velocity यह क्या है actual velocity अट 10 meter पर सेकेंड क्या है theoretical velocity theoretical में दो formula लगा के जो आपने calculate करें clear है तो coefficient of velocity आपके exam में अगर कभी भी आता है numerical भी आता है तो coefficient of velocity वहाँ के दिया रहता यह depend करता है किस तरीके का channel है इसमें कोई घरसंड वगरा कोई आवरोध है कि नहीं अगर आवरोध है तो coefficient of velocity कमान एक से कम होगा और कुछ भी आवरोध नहीं है frictionless है पूरी तरीके से तो coefficient of velocity कमान एक रहेगा एक से multiply किसी चीज़ में करो तो मान तुग ही रहेगा तो actual velocity और theoretical velocity सेम आए clear है तो pitot tube का इस्तमाल कहां पर करते हैं तो आप बोलोगे वेग मिजर करने में ठीक है प्रावा किसी open channel flow में या किसी pipe में वेग पता करना हूँ तो हम pitot tube का इस्तमाल करते हैं ठीक है जैसे pipe है तो pipe में कितने वेग से पानी flow हो रहा है हम क्या करते हैं कि इस pipe में हम pitot tube को install कर लेते हैं अब पानी इधर से flow हो रहा है तो जितनी उचाई तक पानी उपर चड़ जाएगा इसकी height हम मज़र करते हैं और formula से हम पता कर लेते हैं कि क्या है velocity तो pitot tube में थोड़ा सा mathematical calculation clear है तो अगर pitot tube के बारे में आएगा तो आपको यह डाइग्राम बना देने हैं जो कि L.A.R. की कांश की पत्रवी नली होती है जो कि दोनों ही सीरा दोनों ही तरब से खुले होते हैं और उसका जो छोटा वाला सीरा होता है बह द्रव के अंदर जिस भी बिंदु पर दाब मापना हो वहाँ पर पानी के बहाव के parallel में समांतर में लगा दिया जाता है अब वेग की वज़ा से पानी जो है द्रव तल से कुछ उचाई तक वेग की वज़ा से उचाई तक पानी चड़ जाता है जिसको हम द्रव सिर्स बोलते हैं ठीक है तो जिसे एच से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका वेग पता करने के लिए फार्मिला होता है अब बराबर अंडर रूप में 2G into H तो अंडर रूप 2G into H से हम जो है यहां पर पता कर लेते हैं कि कितना वेग तिक है समझ लेते हैं किसी भी open channel flow में देखिए अभी जो हमने प्रटार ट्यूब आपने पढ़ा है प्रटार ट्यूब क्लियर है तो प्रटार ट्यूब इसी open channel flow में open channel एक मिट open channel flow हो चाहे pipe flow हो pipe flow दोनों में ही wave measure करता है इन दोनों में ही velocity measure करता है open channel flow महले है इस तरीके से कोई नदी है इसमें पानी बहर आया है तो आप वहाँ पिटाट टीव आप इंस्टॉल कर दोगे और वहाँ पे आपको wave पता चल जाएगा कोई pipe है तो pipe के अंदर भी कितना प्रवा हो रहा है तो आपको wave पता करना हो तो pipe के अंदर भी आप पिटाट टीव जो है इंस्टॉल कर दोगी clear है तो आपको जितनी उचाही तक पानी ये चड़ जाता है तो आपको वहाँ से calculate कर लोगी कि pipe में कितना लेकिन ये जो current meter है इसका सिर्फ और सिर्फ इस्तमाल हम कर सकते है open channel में यानि कि किसी नदी नाले नहर में हम जोंकी पानी का wave पता कर सकते है pipe में हम इसका इस्तमाल नहीं करते हैं clear है तो देखे जैसे कि ये नदी है जा फिर कोई नहर है कह सकते हूँ उसका wave पता करना है तो हमने एक धागा बांग दिया है इस तरीके से धागे बना दिया है जिससे हमें पता कि कि होता क्या है जो नदी बह रही होती है तो उसके धागा बांग देते हैं कि हमें एक चीज़ आपको पता हो एक चीज़ आपको clear करता हूँ जब नदी होता है, नदी में देखा होगा कि नदी के बीच में लोग करते हैं, नहीं जाओ, वहाँ पे बेग बहुत ज़्यादा है, बह जाओगे, तैर नहीं पाओगे, तैर ना हो तो नदी के किनारे किनारे तैरो, ठीक है, ऐसा सुना होगा, और एक्शुल में होता भी है, क्योंकि जो नदी होती है कुछ इस तरीके के आतार की होती है, इस तरीके से, ठीक है, तो किनारे किनारे पर इसकी जो पानी की गहराई होती है, बहुत कम होती है, और बीच में गहराई जादा होती है, तो गहराई बढ़ने के साथ साथ पानी का वेग भी बढ़ता चला जाता यहाँ है तो यहक जाद है अगर आपको पता करना हो कि पानी में इस नदी机 है तो रजेण होते जा रहा है जैसे जैसे किनारे собой बीचų चले जाएं Turkish alone तो आपको क्या करना पड़ेगा अगर आपसे पूछी प्रेम के लडिक बताू तो तो किनारे पे कुछ और है बीच में कुछ और है तो हमें वेग कैसे पता चलेगा नदी का कितना है हम क्या करते हैं mathematical calculation का इस्तमाल करते हैं जिसमें सिम्संस वन थर्ड रूल है और ट्रेकोज़ोडल रूल है उससे इस नदी का आवसत वेग पता कर लेते हैं तो आवसत वेग पता करने के हम क्या करते हैं जगह जगह पे इसको पूरे नदी को कई छोटे-छोटे होस्ते हैं जगह हां का पता कर लेते हैं तक सिंसेंनल का फार्मुला लगा कि खता कर लेते हैं जब question भी लगाएंगे तो वहां पर आपको बोलेगा आउसत वेग इतना है वो कभी भी नहीं बोलता है कि actual वास्तविक वेग नहीं बोलता है हमेशा आउसत वेग बोलता है वो इसी लिए बोलता है ओपें चैनल फ्लो का मतलब होगा है कोई नदी नहर्जो की जिसका उपरी स सुलो उपंट चैनल फ्लो में कहलेकर करते हैं वो भी ओपंट चैनल सुलो की इस तरीके कर ड्याज़ कर दिवाइस होता है इसमें एक कॉन लगा होता है कौन कॉन लगा होती है और इसमें गाहइंद बेंस लगी होती है 지역 कॉनके अंदर या घ्यास जैसा सब्छनाएंंग होत पानी यहां से पास होता है जब इस पे टकराता है इस taraf के अंदर टकराता है कप जो है गोल-गोल वर्टिकल अक्सिस के अबंद गूल जो ओंये लग जा अअ जितनी भार यह वर्टिकल अक्सिस ऐसके बाउट घूंता है इसके उपर एक arrangement है यह arrangement क्या करता है जितनी बार यह गूंता है उतनी बार का यह signal जो है यहाँ पर electronic device में भेज़ देता है electronic device क्या करता है इसी signal को count कर लेता है 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 कितनी बार यह जो है और यह depend करेगा कि पानी कितनी वेग से बहरा है अगर जादा वेग से पानी बहरा है ति यह कौन जो है बहुत तेही से rotate करेगा धीरे धीरे वेग से बहरा है यह कौन जो है धीरे धीरे rotate करेगा clear है तो जितनी बार यह rotate करता है यह electronic device अपना जो है कि calculation करके सीधे वेग बता दे इस पर्टिक्लर जगह पे जहां पे आपने करेंट मीटर इंस्टॉल किया है इसका वेग है कितना है वो सीधे डिसक्ले पर वेग देता है और नदी के किनारे पर वेग कम होता है और जैसे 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 आप बीच में जाओगे बनुद्स बढ़ता जाएगा जैसे जैसे किनारे पे जाओ額 handling कम होता जाओगा। साथ ही साथ जैसे जैसे आप गहराई पे चलते चले जाओब वेउव कम होता जाएगा और उपर की तरफ आओगी तो वेउव बढ़ता चलाज़। मतलब क्या कि नदी में अगर बीच में चलते चले जाएंगे तो वेग बढ़ेगा, किनारे से बीच में जाएंगे तो वेग बढ़ेगा, उसी तरीके से तली से जितनी ऊपर चलते चले जाएंगे तो वेग बढ़ेगा, तो हर एक बिन उपर वेग चेंज होता है, तो किस पॉइंट पे जैसे तली हमें पता करना हो जैसे ये हमारी नदी है या कोई नहर है तो इस नहर पे इस पॉइंट पे एक मीटर की गहराई पे क्या वेग है पता करने के लिए हम यहां पे इस एक मीटर की गहराई पे करेंट मीटर इंस्टॉल करेंगे एक मीटर गहराई पे जो भी पानी गह खाल रहा होगा उसी की वेग से यह रोटेट करेगा और डिस्प्लेय पे हमें करेंट मीटर की सो हो जाएगा कि इसके उपर एक रॉड लगी होती है जो पूरा का पूरा ऐसे रॉड लगा होता है इसके जो रीडिंग बनी होती है scale बना होता है, जितनी भी गहराई पर और इसके नीचे जो है इस तरेके से प्यार बना होता है, जिससे कि अगर आप जमीन पर चेक करते होगे तो मिट्टी में यह धसे ना मिट्टी से कुछ उुचाई पर ही रहे जिसे कि पानी यहां से फ्लो कुछ इस तरीके का arrangement यहां पर देख रहा हूंगे एक जो है करेंट मीटर का इस्तमाल करके किसी भी ओपन चैनल श्लो में वेग पता करता है यह जो पूरा का पूरा दिवाइस है यह पानी की अंदर है और यह एक वायर से इलर्टानइक डिवाइस जिसमें बलासथी भी आसांी से पढ़ रहा है साहते आए इस क्या करता है इस सघॉझा को सीधा कर देए प्रावाह के पैरलल में रखने का काम करता है यह गाईडवेंज तो आई हो कि फोड़ा बहुत आपको अंडर्स्टाइंडिंग हो गई होगी करेंट मीटर के पाईज है तो किसी भी ओपन चैनल फ्लो में जिस भी बिंदु पर आपको वेग पता करना हूं वहाँ पर यह करेंट मीटर डिवाइस लगा देते हैं तो जिसके और पानी के बहने की बज़ा से यह पानी जो है कोन पर ठकराता है और कोन जो है गोल गोल वाई एक्सिस के अबाउट कोन घूमने लग जबता है और इसकी डीडिम बहुत आसानी से हम इलक्ट्रोनिक डिवाइस में पढ़ता है अब लेंग्वेस के इस आप से देखते हैं कहरा है कि इसमें 36 या उर्ध्वा धर अच पर एक घूमने वाला अंग होता है यह जो पिक्चर आप देख रहे हुए इसमें लगा हुआ है दिखाया गया तो उर्ध्वा धर अच पर घूमने वाला अंग लगा है आगे इस घूमने वाले अंग में या तो कोई गूमने वाले अंग में कई कप और गाइड फणल बनी होती है तो कई कप का मतलब हो गया यहां तो देख रहे हैं चोटे चोटे कप बने हुए है तीक है इस तरीके का कप बना हुगा है पॉनिकल कब बना हुगा है तीक है जब इस पर पानी का प्रेशन लगता है तो जोल इंग्लिस में बोलेंगे guide veins और हिंदी में बोलेंगे guide veins लगी हो जो कि इस current meter को हमेशा पानी के प्रवाह के parallel रखने का प्रयास करता है इस guide फलक, guide फलक की सहाथा से meter की अच्छ सद्राव प्रवाह के दिसा में दिसा के लंग रूप रहती है तो प्रवाह के दिसा के लंग रूप या फिक parallel रहती है जिधर प्रवाह हो रहा है उसी के parallel रहे आगे प्रवाह की गती के कारण कप अपनी अच्छ पर घूमते हैं ये जो कप है अपनी अच्छ पर घूमते हैं प्रवाह के गती के कारण तथा घुमाव गती, द्रव बहाव गती के समान उपाती होगी, समान उपाती का मतलर जितनी तेजी से बहाव होगा द्रव का, इतनी ही तेजी से घुमेगा, और कम अगर कम होगा, तो यह जो कफ है, अपनी अच्छ पर धीरे-धीरे घुमेगा, तो यह जो कफ है, अपनी इसे पहले जो पुराना current meter आता था ना, उसमें खुद इससे कितनी बार जूम रहा है, यग काउंट करना पड़ाता है, फ्रीक है, जिस से कई बार है कि हम ठीक से count नहीं कर पाते थे, तो वे और जाता था, इसमें जो है कि बल्कुल अच्छे से सही velocity पता चल जाती है, यह दे हुआ लिए इस तरीके से पत्ति जैसा रहता है जासा सामने से तो यह पत्ति चावकोर जैसा इस तरीके क्र पत्ति होता है ठीक से मैं बनाने का रहा हूं ठीक है यह एक पत्ति यह है यह एक पत्तिये हैं दूसरी पत्तिये इस तरीके से बने होते हैं ठीक है जिससे के पानी इसके पैरलल में ही ऐसे फ्रोग रहे हैं आगे क्या कह रहा है इसमें कैम आदी का ऐसा प्रबंध होता है कि प्रक्षिक चक्र में बिद्धुत परिपध एक बार तूटता और जैसे घूम के आगे आएगा तो फिर बिद्धुत परिपध आ जाएगा जितनी बार घूमेगा तो बिद्धुत परिपध जोड़ेगा तो जितनी बार तूटता और जुड़ता है उसको काउंट कर लेता है जैसे कितनी बार बिजली आई इस्तार में उसको काउंट कर ले तर उसी को जो है सो कर देता है कैलकुलेशन कर इस प्रकार मीटर से दूर ही किसी काउंटर को चलाया जा सकता है यानि कि यह काउंटर है जो कि काउंट करके बता दे रहा है और यह मीटर लगा हुआ है तो मीटर से दूर ही किसी काउंटर को चलाया जा सकता है चक्रों की संख् पढ़ी जा सकती है यह तो पानी में डूबा रहेगा और electronic device पानी के उपर रहेगा क्लियर है द्रव में किसी अस्थान पर गती ग्याद करने के लिए इसे उस द्रव में दुबाया जाता है ग्राव के अंदर जिस भी अस्थाम के गफी प्राद करनी जानना हो उस जगा पे हम इसको क्या करते हैं दुबा दे तो वहां से हमें पता चल जाता है कि क्या NBA थिक है आगे current meter की सहायता से ढिसर्जन भी जाद किया जा सकता है तो current meter का उपयोग क्या है ? ढिसर्जन यानि की呢 discharge ज्याद करने में परयोग किया जाता है या हमेशा इसा ही open channel flow में gospel होता है इसका परयोग fully channel जैसे कि नदीम यह बंद पाइप में प्रावाह के लिए प्रयोग किया जाता है बंद पाइप में मतल होकोई बड़ा की सीवर का पाइप लाइन है उसके अन्दर भी अगर आप वेप पता करना चाहो तो उसके अंदर जाके current meter install करके sewer का वेक कर सकते हैं ठीक है यह पूरा का पूरा हमने current meter discuss कर लिया है ओके तो current meter और pitat tube हो गया है यह काफी important है इसको जो है इसका diagram आप बना लीजेगा current meter का diagram बनाना थोड़ा सा मुस्किद लेकिन फिर भी hand free diagram थोड़ा सा practice कर लिजेगा पिटार ट्यूग का diagram जरूर बनाईएगा तो इस diagram को जब आप बना देते हो तो आपको बहुत अच्छे marks मिलते हैं तो diagram बिल्कुल भी में भूलिएगा अच्छे से बनाईएगा और इसके बारे में जो भी हमने आपको बताया है वो लिप देजे करेंट मीटर क्या है यह है एक electronic device है जिसका उत्योग फुली नाली रही ठीक है प्रवाह का र्श करने में पिया जाता है यहां से dissertation बताने का मतलब क्या है कि अगर यहां पर 對 करएंट मीटर की सहाथा से विसर्जन भी ग्यात किया जाता है यहां को कंस्यूजन हो सकता है देखें का यहां पो करना रहता है यहां पता करने के लिए एर्या इंटु वेलासिटी आपको आपको पता चल गया अब जिस भी नाली से नहर से पानी फ्लो हो रहा है, जैसे कमालो एक rectangular channel है, ठीक है, एक जो है कि नहर बना दिया है, आयताकार, इससे इतना पानी भर के फ्लो हो रहा है, इसका discharge पता करना हो, तो wave तो आपको पहले से पता है, इसका area पता करने के लिए width और depth जो है, आप calculate कर लो, area पता चल ज तो इसलिए कहा रहा है कि current meter का उप्लो बिसरजन भी व्याद करने में किया जाता है, clear है, I hope कि सारा doubt आपको clear हो गया होगा, तो current meter किसी भी open channel या pipe में wave पता करने के लिए किया जाता है, प्रयो, इससे पहले हमने venture meter और office बताया था, जो कि discharge पता करने के लिए किया जाता है, वो भी किसमा pipe में, ठीक है, I hope कि सारा doubt आपको clear हो गया होगा, अगर clear हो गया, तो हमें comment करके बताए, और अगर हमारा video lecture आपको पसंद आता है, तो like कर चाहिए, तो अगर आपको notes बगरा चाहिए, तो civil supportive telegram channel है, उसको join कर सकते हैं, simply search करके या description में link है, वहाँ से भी join कर सकते है, ठीक है, मिलते हैं किसी दूसरे video लग चाहिए, पत्तक के लिए धन्वाद,